जैहिन, चलिए इस वीडियो में हम समझते हैं कि GDP क्या होता है और GDP को कैसे निकाला जाता है और कैसे पता चलता है कि किसकी GDP कितनी परसेंट बढ़ गई है और India GDP के मामले में कहां पर खड़ा है और GDP के बाद आता है, NDP भी आती है, GNP आता है, NNP आता है, ये सब चीजे क्या होती है और economics पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है और China जो है वो GDP में कितने नंबर पर और India GDP में कितने नंबर पर है अगर हम GDP की बात करें तो हम लोग छटवे, साथवे नंबर पर आते हैं, लेकिन PPP के मामले पर हम तीसरे नंबर पर चल जाते हैं तो इसमें क्या अंतर है इसे समझते हैं हम लोग पहले तो आप GDP की परिभासा समझिए, एक GDP में चार चीज़ों का ही ध्यान रखा जाता है सबसे पहला होता है राजनीतिक सीमा, यानि आपको अपने सीमा में रहके ही आपको GDP निकालना है जैसे कोई चीज अगर राजस्थान में बन रही है तो उसे आप मदपर्देश के GDP में सामिल नहीं कर सकते हैं वो राजस्थान के GDP में जाएगी वैसे ही अगर कोई चीज़ इंडिया में बन रही है तो उसे आप चाइना की GDP में नहीं सामिल कर सकते हैं जैसे चाइना की कमपनी माली है क्यू की नाम की एक कमपनी है क्यू क्यू तो वो इंडिया में आके घड़ी बना रही है सब कोछ की यहां पे तो वो घड़ी इंडिया में बन रहा है भले चाइना की कमपनी बना रही है तो वो इंडिया की GDP में आएगा तो जो भी GDP होती है वो एक राजनीतिक सीमा के अंडर में ही आती है GDP और एक साल के लिए अमोमन GDP को निकाला जाता है इसमें दो जगाँ आदमी पंशता है वस्तू यों सेवाओं को सामिल किया जाता ही और उनका अंतिम मुल्य सामिल किया जाता है तो सबसे पहले हम अंतिम मुल्य समझते है किसी चीज के अंतिम मुल्य क्या होता है फिर वस्तु और सेवा समझेंगे फिर जराजनीतिक सीमा समझेंगे अंतिम मुल्य उसे कहते है यह last cost जो हता है last price जो जिसका हम पैसे देते हैं, कोई भी चीज कई component से मिल कर बनी होती है, जिसे हम पहली दूसरी या तीसरी चीज कहते हैं, लेकिन last जिसका हम payment देते हैं, उसे हम अंतिन मुल कहते हैं, जैसे आप कोई laptop खरीते हैं, तो laptop ऐसे थोड़ी हो जाता है, इस laptop के अंदर सबसे main चीज ह होता है, इसका processor होता है, कितना fast काम करेगा, अब जादे तर laptop में आपको intel company का एक processor मिलेगा, तो आप बताइए, क्या आप processor खरीदने जाते हैं, आप तो laptop या computer खरीदने जाते हैं, लेकिन उसमें processor है, तो यह पहली बस्तू है, अब इसमें आपको windows software मिलेगा, अब windows किसका है यह Microsoft company का है, प्रोसेसर, Intel company का है, लेप्टॉप आपका मनली जे, Dell company का है, तो आप जाते हैं खरीदने, तो आप इसका final payment देते हैं, अंतिम वस्तू का, Dell यह थोड़ी कहती है, कि यह तुम 10,000 प्रोसेसर का देदो, 2000 विंडोज का देदो, बाकी हमको देदो, वो सारा का सारा चीज इसमें include रहता है, इसी को हम कहते है, अंतिम वस्तू, तो यह हो गया पहली, यह हो गया, दूसरी, यह हो गया अंतिम, इसको और example में समझीए, कि कोई भी building वगरा बनता है, तो उसमें इटा लगता है, सीमेंट लगती है, मजदूरी लगती है, छड़ लगता है, अगलग वस्तू का rate सामील नहीं होता है, तो थोड़ी कहएगा कि इसमें 2 लग का इटा लगा है, आपको यह होता है, इसमें हर एक चीज को include किया जाता है, तो हमेशा जो GDP count किया जाता है, वो अंतिम वस्तू पर count किया जाता है, जैसे आप एकदम छोटा example समझीए, कि समोस तो समोसा में आपका उसमें आलू का चोखा भरेगा, उसमें कुछ-कुछ मसाला वगरा डालेगा, मैदा में उसको लपेटेगा, फिर तेल में fry करेगा, तब ना समोसा होगा, समोसा जाते हैं खरीदने, तो क्या खाता है, कि एक रूपिया मैदा का, दू रूपिया आलू क का आठना तेल का उसमें सो चटनी दिये उसका मीर्चा उसका इस अब अलग-अलग काउंट करता है कभी नहीं करेगा आपसे साथ आठ रुपया लेगा काया कि यह एक समोसा का अंतिम हुल है तो कभी भी हम पेमेंट किसके बदले देते हैं क्या पहली वस्तु का पेमेंट दे कहा जाता है देखिए वस्तु उसे कहते हैं कि जब पैसे के बदले हमें कोई सामान मिलता है जिसे हम छूप के देख सकते हैं उसे वस्तु कहते हैं और पैसे के बदले जब हमें कोई सामान ना मिले तो हम उसे कहते हैं सेवा जैसे आप हमसे पढ़ने आते हैं तो पैसा दे क क्लास में बैठते हैं और पढ़के चले आते हैं आपको हाथ में उठा खर ले जाने के लिए कोई समान नहीं मिलता है सिधे दिमाग में चला गिया तो उसे कहते हैं सेवा तो जब कभी payment के बदले कुछ ना मिले बल्कि आपको feel हो की नहीं हमें मिल गया तो उसे कहते हैं सेवा और अगर सामान मिल दिया तो उसे हम क्या कहते हैं वस्तू जैसे आप होटल में खाना खाने जाते हैं तो जो मैनेजर को पैसे देते हैं वो आप पैसे उस वस्तू के बदले दियें जो उसने आपको खाने के लिए दिया लेकिन जो वेटर को टिप देते है 10-20 रूपय वो क्या है वो सेवा के बदले दियें कि वेटर आपको लेया के रखाने तो खुद जाके आपको लेयाना पड़ता तो वो हो गई आपकी सेवा इंडिया में अलाग अलाग टाइप की वस्तूओं का निर्माड होता है जैसे कार वगरा का निर्माड हो गया इलेक् हो गया मोवाइल बनते है कैमरा बनता है हर एक चीज के बनते है आपके बिल्डिंग कुदारी करनी बस लेस्ट चीज बनते हैं यह जितनी चीज़े बन रहे है जैसे होस्पिटल एक्विप्मेंट हो गया उसका ऑक्सिज़न सिलिंडर बनेगा आपका बेड बनता है वेंट गुट्स है सब सामान है जिसका उत्पादन इंडिया में हो रहा है जैसे कपड़ा का उत्पादन हो गया खेलने वाले चीजों का उत्पादन हो गया यह सब क्या चीज जा जाते हैं सब अब हिंदुस्तान में करोण चीजे बनती है सब इसका ही हिसाब रख लेना जीडीप देदेगा आपको दिल्ली से उठा के आपको लखनव छोड़ देगा कि पूरा जहार देदेगा आपको ट्रेन हो गया बस हो गया कोई भी ट्रांसपोर्ट हो गया वो क्या है सेवा है पसा ले के बदले में हमें यहां से वहां पहुचा देता है बैंकिंग एलाइसी क्या है सेवा है स्कूल कोचिंग यह सब की सब क्या है सब सर्विस सेक्टर है सब सेवा का चीज़ होगे आपका जितने भी टेलेकॉम कंपनी है जीओ है आप कहते हैं हलो तो आपको क्या पूंचा देता है यहां से वहां कि आवाज को पूंचा देता है आ यह यह ज़ंग है किआ उधा को को क्यों कि आघसीता, प्रेसरियों का मुष्व क्फू injection विजसरे में, किटा खूखिता खूजर दोौह, सोभ कितना व कम खूखिता, कितनी हैद खूखू, कितना पैसा कमारी होगी, उन सारी के सारों को जोड़िएगा, तो आपको क्या आएगा, इंडिया की GDP निकलती है, अब यह और कुछ है GDP में, आप समझते हैं, राजनीतिक सीमा, एक साल तो समझ में आई यह हो गया कि साल किसे कह जाता है, राजनीतिक सीमा क्या होता है, देगे कोई यहां पर मचली पकड़ने चला आया, तो यह इसकी राजनीतिक सीमा है, मल यहां से कोई पेट्रोल निकल ला है, मचली पकड़ने वाला क्या हो गया, राजनीतिक सीमा, कोई यहां समुदर से पेट्रोल निकल रहा है, तो यह हमारे भागोलिक सीमा में नहीं है, लेकिन हमारे राजनीतिक सीमा के वज़े से भी यह हमारी ही GDP में आएगा अब जिसे एर इंडिया का जहाज है अब वो इंडिया से गया किसी को दुबई छोड़के आया तो इंडिया तो क्रॉस करके दुबई चला गया तो आप कहेंगे कि आप बताये तो सर जीडिपी में हमारी दूतावास है जैसे हमाली यह पाकिस्तान में है इंग्लैंड में वो दूतावास और वो दूतावास वहां पर किसी का काम करता है जैसे हमाली यह किसी का पासपोर्ट खतम हो गया तो वहां पर फीस देगा ना कि भया मेरा पासपोर्ट का डेट खतम हो गया आप बना दीज जो गया तो GDP में क्या रखते हैं राजनीतिक सीमा के अंतरगत एक साल में उत्पादित होने वाली सभी गूट्स यानि वस्तु एम सर्विस यानि सेवाओं का अंतिम मुल्य को आप सामिल कर लेते हैं तो उसी को GDP कहते हैं अधीजी ने काये ना कि हमें अपनी GDP को 5 ट्रिलियम बनाना है हला कि अभी हम लोग 2.8 मतलब लगभक तीन ट्रिलियम पर हम लोग है हमें जाना कहा है पाँच ट्रिलियम पर जाना है अब GDP का फूल फॉर्म होता है Gross Domestic Product Gross का मतलब होता है सकल Suckle का मतलब है Total Total मतलब समझ गए आगे Total कितना आपने उतपाधित किया aur gross domestic मतलब अपने घर में यानि अपने देश अपनी सीमा के अंतरगत आपने कितना उतपाधन किया इसी को कहते है सकल घरेलू उतपाध यानि टोटल आपके घर में कितना उत्पादन हुआ उसी को हम क्या कहेंगे GDP सपोज कर लिए यह हमारा इंडिया है एक रफली हम ऐसे समझा दिये यहाँ पर यहाँ पर हमारी इंडिया की कई कमपनिया मिलके हम एक ही कमपनी को भी कंसीडर करते ताकि कल्कुलेशन में असानो टाटा कमपनी ने मान लिया कि 100 रूपया का माल बनाया यहाँ पर और AG कमपनी जो विदेश की कमपनी है इसने यहाँ पर 50 रूपया का माल बनाया तो हमारी जो GDP हो गई वो कितनी हो गई? 1500 रुपय हो गई और मान लिया कि इंडिया का एक आदमी है जिसका नाम है रमेस ये रमेस नाम का व्यक्ति सौधी अरब में काम करने गया है वहाँ जाके ये 10 रुपया कमा लिया तो आप कहेंगे कि सब GDP कितनी हुई तो देखें GDP में हम अपनी सीमा के बाहर नहीं जाते हैं तो हमारी जो GDP हो गई Gross Domestic Product यहां Domestic सब ध्यान रिएगा कि घरेलू उत्पाद हमारे घर में कितना हुआ है तो ये घरेलू उत्पाद कितना हो जाएगा GDP हमारा 50 और ये 150 हो जाएगा जब कि रमेस की आए को हम नहीं सामील करेंगे क्योंकि वो सीमा के बाहर चला गया भले हमारा है तो क्या हुआ हमारी सीमा के बाहर गया हम उसे सामील नहीं करते हैं तो GDP जो होता है ये अच्छा भी है और खराब भी है GDP से हमें ये पता चलता है कि हमारे यहां किसी चीच का उत्पादन कितना हो रहा है अगर GDP जादे है तो आपके यहां उत्पादन जादे हो रहा है इसका मतलब आपके यहां लोगों को रोजगार जादे मिलेगा और सरकार को टेक्स जादे मिलेगा और बिदेसी कमपनियां भी इसको अच्छा मानती है कि उत्पादन जादे हो रहा है, इसका मतलब वहाँ उत्पादन करने की छमता जादे है, तभी तो उत्पादन जादे हो रहा है, क्या रेगिस्तान में कभी बागीचे का उत्पादन हो सकता है, नहीं हो सकता है, जहां हरी देगी LG company भारत सरकार को tax देगी लेकिन LG company अपना total मुनाफ़ा अपने देश में लेके जाएगी और ये रमेश जो है ये 10 रुपया भले भारत के बाहर कमा रहा है लेकिन ये भारत को भेजेगा तो GDP जो है वो gross यानि total domestic प्रोडक्ट को दिखा रहा है आपके घरेलू उत्पाद को दिखा रहा है लेकिन ये आपके अपने प्रोडक्ट को नहीं दिखा रहा होता है लेकिन अगर हम आपको कह दे किया ये GDP आपके national product है आपका राश्टी उत्पाद है तो गलत है ये राश्टी उत्पाद नहीं है य हमारे घरेलू एरिया में उत्पादित हो रहा है लेकिन 100% यह हमारा नहीं है इससे यही दिखता है कि सरकार को टेक्स जादे मिलेगा रोजगार होगा और उस देश का उत्पादन चमता बढ़ेगा इसे देखकर विदेशी कंपनिया भारत में आएंगी तो अब बात कर लेते उस पैसे का जो भारत के काम में आने वाला है यानि जो हमारे राष्ट का पैसा है नेशनल इंकम है तो उसे करते हैं ग्रॉस देखें मैथ में टोटल चीजों को हम टोटल करते हैं लेकिन एकनोमिक्स में हम टोटल ना करके ग्रॉस करते हैं तो ग्रॉस नेशनल प्रोड़क सब्सक्राइब दिखिए वह घरेलू था यानि हमारे घर में हो रहा था और यह हमारे राष्ट का पैसा है तो इसलिए इसको उम सॉटकट में जी एनपी कहते हैं अब आप ही से कहते हैं जी एनपी यानि राष्ट का पैसा कैसे निकालेंगे आप इस GDP में से यानि जो इस परावर जो GDP है इसी GDP में हम रमेश के पैसे को जोड़ दे और ये LG का पैसा घटा दे तो हमें क्या मिल जाएगा जी एनपी मिल जाएगा तो इसी को कहते हैं प्लस X माइनस Y यहां हम X किसको माल लिए हैं रमेश के पैसा को X माल लिए हैं और जो LG का पैसा उसे हम Y माल लिए है तो इसे को कहते हम GNP यहाँ GNP कितना हो गया वही तो आप देखे GDP यहाँ पर यह 100 रुपया हमारा क्या है टाटा का इंडिया का ही और रमेश वाला 10 जोड़ दीजे 110 हमारा क्या हो जाएगा GNP तो एक आप डारेक्ट निकाल सकते हैं कि एक अपना देख लिजे बाहर वाला अगर आप फार्मूला के हिसाब से निकालेंगे तो पहले GDP निकालिए फिर इसमें रमेश वाला जोड़के इसको घटाईए अंसर तो सेम आने वाला है तो यहाँ देखे आपको यहाँ लिख देते है GDP कितना आया है 1500 अब इसमें प्लस करते है रमेश का इंकम रमेश का इं अब आप बताईए हमारा GDP ज़ादे दिख रहा था लेकिन जो हमारे काम लायक था GDP वो तो कम हो गया तो अमूमन जो देखा जाता है वो GDP बड़ा होता है और जी अनिप छोटा होता है लेकिन एक अर्थ विवस्था होती है एक economy होती है जिसे कहते है closed economy closed economy को हम कहते है बंद अर्थ विवस्था उसमें ना आयात हो सकता है ना निर्यात हो सकता है तो जब आयात नहीं होगा निर्यात नहीं होगा तो इस formula के हिसाब से देखिए ना X और Y ये दोनों नहीं रहेंगे तो उस condition में GDP और GNP क्या हो जाएंगे बराबर हो जाएंगे एक और condition है GDP और GNP के बराबर होने का वो क्या है कि जितनी मातरा में माली ये LG ने कमाया उतनी ही मातरा में अगर सुरेज भी कमा ले तो भी GDP GNP के बराबर हो जाएगा यानि बंद अर्थ विवस्था में या निर्यात और आयात यानि एक्सपोर्ट इंपोर्ट बराबर हो जाने की स्थिति में GNP और NNP बराबर हो जाते हैं अब ही जो कंडिशन देख रहे हैं इसमें GDP जादे है और GNP कम है इसका मतलब है कि बिदेश वाला आपके यान घुस के जादे कमा ले रहा है देखे अगर GNP घट गया तो इसका मतलब यह हुआ कि बीदेश वाला आपके यहां से कमा के जादे चला गया इसलिए GNP घट गया है GNP को जादे रहना चाहिए अगर आपको जादे फायदा चाहिए तब लेकिन ऐसा नहीं है GDP से भी फायदा होता है हम लोगों हम लोगों को टेक्स जो मिल जाते होते हैं तो GDP और GNP आप समझ में आ गया जैसे हम आपको एक्जामतल देते हैं आप बताएंगे जो है रिलाइन जीओ यह जो जितने चीज सर्विस का उत्पादन कर रहा है वो किस में जाएगा वो इधर से तो GDP में जाएगा ही जाएगा साथ ही साथ वो GNP में भी आएगा क्योंकि तो है इंडिया का नेशनल चीज है लेकिन अगर आप वोडाफोन की बात करेंगे तो वोडाफोन हमारे GDP में जाएगा लेकिन वो हमारे GNP में नहीं आएगा तो GDP, GNP में आप खुद से डिसाइड कीजेगा कि कौन सी कंपनी GDP, GDP में तो जितनी कंपनी आप इंडिया में और GNP में देखेंगे तो इसमें भी आता है NNP, यानि दोनों चीजों के पहला अक्षर G को हटा के वहाँ N लगा दिया जाता है, यानि नेट पर वैलू क्या होती है, तो देखें, नेट किसो को कहा जाता है, जैसे मल लिया कि हमने किसी चीज का उत्पादन किया, जैसे LED ब का उत्पादन किया, लेकिन उसमें से एक LED बल्व फ्यूज निकल गया, और एक LED बल्व कहीं गिर कर तूट गया, यानि दो मेरा बरबाद हो गया, तो इसे हम डिप्रेसियेशन कहते हैं, तो दोठो जो बरबाद हो गया, ये हमारा जो ग्रॉस प्रोड़क्शन था, टोटल उत्पादन था, वो तो था 10 LED बल्व का, लेकिन टूट फूट हो गया, दोठो का, तो नेट प्रोड़क्ट नहीं है, अब हमको नेट मेरी भैलू आएगी केवल 8 LED बल्व के बराबर, देखिए अब नेट भैलू कैसे निकलते हैं, जैसे यहाँ GDP है, तो यह ग्रॉस ने बनाया था, यहाँ पे आपका 100 रुपय का समान, और LG ने बनाया था 50 रुपय का, टोटल आपकी GDP हुई थी, 1500 रुपय की, और पता चला इसमें 10 रुपय का समान तूट फूट गया, तो आप यहाँ पे इसमें से 10 रुपय माइनस करिएगा, तो आपकी टोटल NDP कितनी ह गई, 10 रुपय आपको माइनस करना पड़ेगा, D की रुपय का समान तूट गया, आपकी NDP कितनी हो गई, आपकी NDP हो गई, 140 रुपय की, आप इसमें से भी देखिएगा, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि टाटा का 8 रुपय का समान तूटा होगा, और LG के 2 रुपय का समान में टूट फूट या मसीनों में घिसा वटाई होगी, तो टोटल हमने D की रुपय कितनी लगाई थी, 10 रुपय, तो यहां पर आप बतेए, GDP तो देड़ सो था, लेकिन NDP जो टूट फूट निकालने के बाट, नेट रुपय आये था, यानि सुध घरेलू उतपार, नेट को बते हैं सुध वो कितना आगे, 140, और अगर हम यहीं इधर कह दे, कि नहीं इधर भी बताईए, GNP में भी टूट फूट निकालकर, नेट भैलू निकालिये, तो नेट भैलू में हम क्या करते हैं, मुह लेहरास घटा देते हैं, यानि डिप्रेसियेशन, अब आप इसमें क्या किये थे, कि हमने GDP में से हमने किसको निकाल दिया तर, GNP कैसे निकाल जाता है, टोटल अपना वाला, यानि टाटा वाला निकाल दिया और रमेश वाला, अब देखिए, टाटा का यहाँ पर इंकम कितना था भैसाब, 100 रुपे, तो टाटा का था 100, और रमेश क कितना था? 10, तो टोटल हमारा GNP कितना आ गया? 110, लेकिन रमेश वाले में तो किसी भी प्रकार का मुल्य हरास यानि डिप्रेशियेशन तूट फूट नहीं हुआ, लेकिन टाटा का समान कितना का तूट गया था? 8 रुपे का, तो फिर यहाँ पर D की भैलू कितनी आ गई तो उसे हम सुद्ध भैलू या नेट भैलू कहते हैं, ये दोनों में सुद्ध भैलू निकाला जाता है, GDP साइट से भी और GNP साइट से भी निकाला जाता है, दोनों के लिए फार्मूला एक की टूट फूट घटाईए, यहाँ हमने 10 रुपे टूट फूट को घटाया, क तो आप यह समझ गए कि कितने टाइप के होते हैं, यहाँ चार चीज़ आप समझे, GDP, GNP, आप दोनों का सुद्ध भैलू यानि NDP और NNP को आप समझे, चारो टाइप को, अगर आप भारत की GDP की बात करेंगे, तो ट्रिलियम में होगा, ट्रिलियम का सेद्ध के ध्यान से अंग्रेज जो इंगलिस प्रदति होती है, हम लोग तो दो जीरो को फॉलो करते हैं, वो लोग ट्रिपल जीरो को फॉलो करते हैं, यानि तीन ठोगर जीरो आप बना दिये हैं याप पर, तो आप समझे कि यह 1000 भैलू है, तीन जीरो और लिखे हैं, तो यह 1000 के बाद एकी प करनी हैं, तो हमको GDP करनी है, पांच ट्रिलियम करनी है, तो पांच ट्रिलियम डॉलर GDP करने में बहुत जादे टाइम लग जाएगा, तो अभी यहाँ देखे हम लोग की GDP आगे अठकी है, वो छठवे या सत्वे अस्थान पर आती है, क्योंकि दोनों में जादे कांतर नहीं है, हमसे थोड़ा सा नीचे है, फ्रांस, कभी फ्रांस आगे चला जता है, तो कभी हम पीछे चले जाते हैं, अभी फ्रांस हमसे थोड़ा सा आगे निकल गया है, GDP के मामले में, अब उसके कई रिजन थे जो GDP में आगे निकल गया है, देखें इस GDP में हम लोग का जो यहाँ ये भी उत्पादन हुआ होगा, ये भी GDP में आया है, कैमरा भी GDP में, हमारा कपड़ा भी GDP, माइक भी GDP में, हर चीज तो GDP में जुड़ा होगा ना, कहीं न कहीं से हर चीज GDP में जुड़ा होता है, हम मुझ दुल रहे हैं जो फेजवास से, वो भी तो GDP में आयेगा, तो वो सब को जोड़े हुए तो इतना आया होगा हमारी जो जीडीपी थी वो पांचवे नंबर पर पहुंच गई थी एकदम समझें यह बिटेन को पीछे करते हुए लेकिन कुछ गलत स्टेप हो गया किस वज़े से कि हम लोग ने जो नोट बंदी किया तो वो नोट बंदी का जो एक स हम से कोई कहे कि भारत को बरबाद कैसे करना है msemi को बरबाद कर दो और भारत को आबाद कैसे करना है तो msemy को आरबाद कर दो इसलिए मोदी जी भी सुने ओंगेंगा भी हाली में निरमला सिधा ररमन ने the Bakings के लिए अलेख से गोशना किया था था तो ये MSME छोटे व्यापार को कहा जाता है, जिसमें छोटे मोटे उद्योग आते हैं, जैसे कहीं कलम बन रहा है, कॉपी बन रहा है, एस्क्रीम कुरकुरेफ है, ये सब मास्क बन रहा है, छोटे मोटे कपड़े का उद्योग है, आप जादे तर MSMEs का ही यूज़ करते हैं, जितने छोटे मोटे चीज़ होते हैं, वो MSMEs Industries के अंतरगात आते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं, इस Micro, Small and Medium, इसका separate वीडियो हम description में लिंक दे देंगे, उसको आप जरूर देखिएगा, MSMEs को, तो नोटबंदी के वज़े से, ये MSME उद्योग पूरी तरह से बरबाद हो गए, क्योंकि ये जादे तर बिजनेस कैस में करते थे, और जैसे नोटबंदी हुआ था नॉमबर में, तो 4-5 महिने तक पूरी तरह कैस की कमी आ गई थी, अब ये लोग जैसे अपने को थोड़ा बहुत सुधारते बेचारे MSMEs की तब तक ठोक दिया लोग ने GST, और GST की जो 4 प्रकार है, CGST, SGST, UTGST और IGST, ये अभी भी गौर्मेंट अच्छे से समझाई ही नहीं है, और गौर्मेंट जी ने समझाने के लिए भेशती है, पता नहीं कोई से कोई से टीचर भेशती है कि GST नहीं समझाई पाते हैं, मामली चीज है GST, हमारे इसाब से 15 मिनट में GST उसको भी समझ में आ जाएगा, जो 80 साल के उमर का है और जीवन में कभी स्कूल नहीं किया है, तो वो GST एकदम नॉर्मल चीज है, समझाने का तरीका होना चीज है, तो GDP का हम आपको, जैसे GDP खतम होगा, हम आपको GST के बारे में बताएंगे, तो MSME तो नोटबंदी का मार जेली रहते, तक GST आ गया, उनकी और कमर तोड़के रख दिया, इस वज़ा से हमारा बहुत बड़ा उद्योग गिर गिया, और हमारी GDP धरधराते गई, और Automobile सेक्टर में तो Government ने थोड़ी सी लापरवाई कर दी, तो हमारा Automobile सेक्टर गिर गिर गिया, एक्चुली जो था, इन्यन की जो कैटेगरी होती है, जैसे BS4 के बाद एखी पर BS6 आ रहा है, BS का मतलता भारत स्टेज, तो जितनी भी स्टेज आगे बढ़ते हैं, तो उस इन्यन से धुआ बहुत कम निकलता है, वो बहुत अच्छे कावलिटी की इन्यन होते हैं, जैसे BS3 में जादे धुआ निकलता है, BS4 में कम निकलता है, BS6 में और कम निकलेगा, तो गौर्मेंट ने पहले ही एलाउंस कर दिया, कि हम BS6 लाने वाले हैं, तो लोग ना कार खरी नहीं छोड़ दिये, काई कि अब एक ही बार BS4 क्या खरी देंगे, BS6 खरी देंगे, उस पे से गौर्मेंट ने भी एलाउंस कर दिया, तो दो साब पहले ही, कि हम क्या हैं, एल वाला, एलेक्टिक वाला ही लेगे, आपको लाना है आप अचानक लाइएगा ना, पहले हला क्यूं कर देते हैं, इनका रोजगार चला जाता है, तो हमारा जो आटो मोबाइल सेक्टर था, वो बैठ गया, और आटो मोबाइल सेक्टर बैठेगा, उत्पादन रुखेगा, त कि इंडिया की जो currency होनी चाहिए उसे crawling पर करना चाहिए था वरना dollar और रुपिया इतना जादे fluctuate होता है जिस वएसे हमारी GDP पर भी बहुत जादे effect पड़ता है ये तो आप समझें कि GDP होता क्या है लेकिन GDP को निकाला कैसे जाता है तो आप GDP को निकालने का तरीका देखेंगे तो पांस्ट तरीका मिलेगा आपको एक हो गए आपका की nominal GDP क्या होती है फिर real GDP क्या होती है तो ये हो गए आपका दो तरीका अब real GDP के बाद आपको एक PPP GDP मिलेगी अगर आप PPP GDP की बात करेंगी परचेजिंग पावर पैरिटी तो हम तीसरे नमबर पे चले आते हैं अब उसके बाद GDP को market price पर निकालना है कि factor cost पर निकालना है ये GDP होती है और इन सम में सबसे बढ़ा value कर देता है आपका अगर आप PPP के consider करेंगे तो इंडिया की currency और dollar की currency में क्या relation है हमने free floating पर छोड़ दिया है जबकि वियतनाम की तरह अगर हमने crawling पर करते तो हम लोग भी चाइना की तरह आज हम manufacturing hub हो सकते थे तो ये कैसे dollar और रुपिया को कैसे balance करना होता है क्यों है आगे पीछे घड़ जाता है sensex और nifty share बजार कैसे घड़ बढ़ जाते तो ये GDP का जो निकालने की 5 तरीक है ये भी समझना है तो अब ही आप समझ गए कि GDP क्या है और GNP क्या है और NDP और NNP क्या है next video में हम इन सब चीजों के बारे में समझा देंगे तब तक के लिए जहिन